गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स पिछले क्लास में हमने पांच विधियों के बारे में पढ़ा था कि जिससे हम मिश्रण के घटकों को अलग अलग कर सकते हैं। आज हम पढ़ेंगे छठी विधि। वो ऐसे मिश्रणों के लिए है, ऐसे द्रव मिश्रणों के लिए जो आपस में क्या है, घुलनशील हैं, तो उनको हम कैसे पृथक कर सकते हैं। तो इसमें क्या लिखा हुआ है, दो घुलनशील द्रवों के मिश्रण को कैसे पृथक कर सकते हैं। तो इसके लिए दिया हुआ है क्रियाकलाप 2.8। इसमें क्या कर रहे हैं वो कि एसीटोन और जल का एक मिश्रण लिया उन्होंने और इनको अलग अलग करने का प्रयास करना है। इसे हम लेंगे एक आसवन फ्लास्क में, जिसको हम बोलते हैं डिस्टिलेशन फ्लास्क। ये इस तरह की होती है, ये इसको बोलते हैं डिस्टिलेशन फ्लास्क, आसवन फ्लास्क, ठीक है। इसमें हमें लेना है इस मिश्रण को और इसमें इन्होंने लगाया हुआ है यहाँ पर थर्मोमीटर, और इसको इसी तरह से व्यवस्थित करना है। ये स्टैंड है जिस पर ये लगाया हुआ है, इसको क्लैंप स्टैंड बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद इसको बोलते हैं संघनक, और फिर उसके बाद यहाँ पर ये वही चीज़ें हैं जो मैंने कल बताई थी आपको। ये बर्नर है और इसको बोलते हैं स्टैंड, और ये इन्होंने यहाँ पर क्या लिया हुआ है, एक बीकर लिया हुआ है जिसमें ये एसीटोन को एकत्रित कर रहे हैं। अब इनको इसी तरह से, इन सारे उपकरण को इस तरह से ही व्यवस्थित करना है। फिर उसके बाद मिश्रण को धीरे धीरे गर्म करना है और सावधानीपूर्वक हमें थर्मोमीटर का अवलोकन करना है कि उसमें तापमान कितना बढ़ चुका है। और उसके बाद एसीटोन तो वाष्पीकृत हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि उसका जो क्वथनांक है वो बहुत कम होता है पानी के मुकाबले, और वो संघनित होकर कहाँ चला जाएगा, संघनक द्वारा बाहर निकल जाएगा और हमने जो बीकर रखा हुआ था साइड में वो उसमें एकत्रित हो जाएगा और जो जल है वो आसवन फ्लास्क में ही रह जाएगा। इस विधि को आसवन कहा जाता है और इसका उपयोग ऐसे मिश्रण को अलग-अलग करने में किया जाता है, ऐसे मिश्रण को पृथक करने में किया जाता है जो बिना अपने घटकों में विभाजित हुए उबल जाते हैं। मतलब अगर हम उस मिश्रण को अगर उबालते हैं तो वो अपने घटकों में विभाजित नहीं होता है, वो विघटित नहीं होता है। और जिनके घटकों के क्वथनांकों में बहुत अंतराल होता है, अधिक अंतराल होता है। लेकिन अगर हमारे पास कोई ऐसा मिश्रण है, ऐसे घुलनशील द्रवों का मिश्रण है जिनके क्वथनांकों का जो अंतर है वो 25 केल्विन से भी कम होता है, उनको अलग करने के लिए हमें प्रभाजी आसवन विधि का प्रयोग करना पड़ता है। और ये विधि जो है, इसमें जो उपकरण इस्तेमाल होते हैं वो साधारण आसवन विधि वाले ही होते हैं, सिर्फ इसमें एक अंतर होता है, इसमें आसवन फ्लास्क और संघनक के बीच एक प्रभाजी स्तंभ लगा होता है जिसको फ्रैक्शनल कॉलम बोलते हैं। और ये क्या होती है, एक नली होती है जिसके अंदर शीशे के गुटके भरे होते हैं। और ये शीशे के गुटके क्या करते हैं, वाष्प को ठंडा होने के लिए और संघनित होने के लिए सतह प्रदान करते हैं। इससे हम किस तरह के मिश्रणों को अलग-अलग कर सकते हैं, जैसे वायु से अलग-अलग गैसों को अलग करना, पेट्रोलियम उत्पादों से उनके विभिन्न घटकों को अलग-अलग करना, इनमें इस विधि का प्रयोग किया जाता है। जैसे कि इस चित्र में दिखाया हुआ है कि सारा जो उपकरण है उसी तरह से व्यवस्थित किया हुआ है, सिर्फ यहाँ पर क्या लगा हुआ है, ये प्रभाजी कॉलम यहाँ पर लगा हुआ है, ठीक है, जिसको प्रभाजी स्तंभ या फिर फ्रैक्शनल कॉलम भी बोलते हैं। इसके अंदर ये छोटे-छोटे जो ये दिख रहे हैं ये क्या है, कांच के गुटके, जो कि क्या करते हैं, जो भी वाष्प है उसको सतह प्राप्त करते हैं ताकि वो संघनित हो जाएं और ठंडे हो जाएं। ये दिख रहे हैं ये। तो ये हो गई हमारे पास छठी विधि। अब देखते हैं सातवीं विधि कौन सी है। वायु से गैसों को कैसे प्राप्त कर सकते हैं। जो हमारे पास वायु होती है उसमें अलग-अलग गैसें होती हैं, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन। तो उनसे अलग-अलग गैसें हम कैसे प्राप्त कर सकते हैं। हमें पता है वायु एक समांगी मिश्रण है, ठीक है। तो इसके घटकों को इससे अलग-अलग करने के लिए हम प्रभाजी आसवन विधि को उपयोग करते हैं। अब इसमें जो अलग-अलग जो स्टेप्स होते हैं, जो विभिन्न चरण हैं, उनको ऐसे लिखा हुआ है। देखो पहले क्या होता है, हम वायु को लेते हैं और उसका दाब बढ़ा देते हैं और तापमान को कम कर देते हैं और वायु को संपीड़ित कर देते हैं और वो ठंडी हो जाती है। तो हमारे पास वो द्रव अवस्था में बन जाती है और द्रव्य वायु को हम प्रभाजी आसवन कॉलम में लेकर धीरे-धीरे गर्म करना शुरू कर देते हैं। और गर्म करने पर क्या होता है, जो विभिन्न गैसें हैं वो विभिन्न ऊंचाइयों पर पृथक्करण हो जाती हैं। जैसे हमें ये दिया हुआ है, जो ऑक्सीजन है उसका क्वथनांक कितना है, माइनस एक सौ तिरासी डिग्री सेल्सियस, और वायु प्रतिशत कितना है इसका, बीस पॉइंट नौ। आर्गन का कितना है, माइनस एक सौ छियासी, और इसका प्रतिशत कितना है, ज़ीरो पॉइंट नौ। और नाइट्रोजन का कितना है, माइनस एक सौ छियानवे, और इसका वायु प्रतिशत कितना है, अठहत्तर पॉइंट एक। अब जैसे ये दिया हुआ है हमें, ये छानक है, यहाँ से वायु अंदर की तरफ जाती है, यहाँ पर वायु का जो दबाव है वो बढ़ाया जाता है तो वो गर्म वायु आगे जाती है। यहाँ इस पाइप से ये पानी अंदर जा रहा है तो ये क्या करेगा, यहाँ पर जो वायु है बाहर की तरफ इस पाइप के, उसको ठंडा कर देगा और वो शीतल संपीड़ित वायु फिर आगे जाएगी, जहाँ से पृथक करने वाला जो है, ये पृथक करने वाली जो पार्ट है, ये क्या करेगा, कार्बन डाइऑक्साइड को शुष्क बर्फ़ के रूप में अलग कर देगा।
फिर जो हमारे पास द्रव्य वायु बचेगी वो आगे जाएगी विस्तारक जेट में, ठीक है। फिर उसके बाद वहाँ से नाइट्रोजन और आर्गन जो है अलग हो जाएगी, वहाँ से निकल जाएगी और हमारे पास अंत में क्या बचेगी, सिर्फ द्रव्य ऑक्सीजन। फिर उसके बाद ये क्या लिखा हुआ है इसमें, अगर हम ऑक्सीजन गैस को प्राप्त करना चाहते हैं तो हमें दूसरी गैसें जो हैं उससे अलग करनी होंगी। और जो द्रव वायु है उसको प्राप्त करने के लिए हमें पहले वायु पर दबाव बढ़ाना होगा और उसका ताप कम करना होगा और उसे ठंडा कर कर संपीड़ित करना होगा। और फिर द्रवीय गैस को हमें प्रभाजी आसवन स्तंभ में धीरे धीरे गर्म करना होगा और वहाँ से जो अलग अलग गैसें हैं वो अपने क्वथनांक के अनुसार अलग अलग हो जाएंगी और हमारे पास जो भी गैस हमें चाहिए, जैसे ऑक्सीजन हमें मिली है ऊपर अंत में, तो हम इससे ऑक्सीजन को प्राप्त कर सकते हैं। ऐसे ही जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो किस रूप में हमें मिल चुकी है, शुष्क बर्फ के रूप में। फिर उसके बाद हमारे पास जो आठवीं विधि है, जो लास्ट विधि है, जो एक तरह के मिश्रण को अलग करने के लिए, वो क्या है, किसी अशुद्ध नमूने में से शुद्ध कॉपर सल्फेट कैसे प्राप्त कर सकते हैं। हमारे पास अशुद्ध कॉपर सल्फेट है, उससे हम शुद्ध कॉपर सल्फेट कैसे प्राप्त कर सकते हैं वो हमें इसमें देखना है। हमें क्या करना है, एक चीनी मिट्टी की प्याली लेनी है। तो चीनी मिट्टी की प्याली में क्या करना है, हमें उस अशुद्ध कॉपर सल्फेट को लेना है और कम से कम पानी की मात्रा में उसको घोल देना है और उसको छान लेना है। फिर उसको हमें उबालना है, उसमें से पानी को वाष्पीकृत करना है जब तक उसकी जो मात्रा है, जल की मात्रा और भी कम ना हो जाए और हमारे पास संतृप्त विलयन ना बन जाए। जो हमारे पास संतृप्त विलयन बन जाएगा उसको हमें छानक पत्र से ढक देना है और कमरे के तापमान पर उसको एक दिन के लिए रख देना है ठंडा होने के लिए, उसको शांत छोड़ देना है। उसके बाद हमें उस चीनी मिट्टी के प्याली में कॉपर सल्फेट के शुद्ध क्रिस्टल बने मिल जाएंगे। और इस प्रक्रम को, इस विधि को क्या बोलते हैं, क्रिस्टलीकरण। और इस विधि का प्रयोग हम ठोस पदार्थों को शुद्ध करने में करते हैं। जैसे समुद्री जल से जो हम नमक प्राप्त करते हैं उसमें बहुत सी अशुद्धियाँ होती हैं, तो उसको हमें शुद्ध करने के लिए इस विधि का, क्रिस्टलीकरण का प्रयोग करना पड़ता है। और इसके द्वारा हम क्रिस्टल के रूप में शुद्ध ठोस को विलयन से अलग कर सकते हैं। और ये साधारण वाष्पीकरण विधि से अच्छी क्यों होती है ये विधि, क्योंकि जो वाष्पीकरण की विधि है उसमें हम अगर जो हमारे पास जो भी पदार्थ है, जो भी मिश्रण है, अगर हम उसको गर्म करते हैं तो कई बार जो ठोस है वो विघटित हो जाते हैं, मतलब अपने घटकों में विभाजित हो जाते हैं। जैसे कि चीनी है, चीनी को अगर हम गर्म करते हैं तो वो झुलस जाती है, उसकी चेयरिंग हो जाती है, ये आपने देखा होगा, ठीक है। और कई बार क्या होता है, छानने के बाद भी उसमें जो हमारे पास विलयन है उसमें अशुद्धि रह जाती है, जिसको अगर हम वाष्पीकृत करते हैं बाद में विलयन को, तो वो पूरा जो है हमारे पास विलयन दूषित हो जाता है, पूरा जो ठोस है वो दूषित हो जाता है। अब इस विधि का प्रयोग कहाँ कहाँ पर होता है? सबसे पहले तो यही है कि जो हमारे पास समुद्री जल से नमक प्राप्त होता है उसको शुद्ध करने में इसका प्रयोग किया जाता है। और दूसरा ये है कि जो अशुद्ध नमूने होते हैं फिटकरी के, उसको शुद्ध में हम परिवर्तित कर सकते हैं। जैसे हमने कॉपर सल्फेट के जो क्रिस्टल है उनको शुद्ध किया है, ऐसे ही हम फिटकरी के जो क्रिस्टल है उनको भी शुद्ध कर सकते हैं क्रिस्टलीकरण द्वारा। ऐसे अब हमने ये आठ विधियाँ पढ़ ली हैं। आठ प्रकार से हम किस तरह से मिश्रण को अलग-अलग कर सकते हैं, उनके घटकों में कैसे अलग-अलग कर सकते हैं, वो निर्भर करता है कि हमारा मिश्रण किस प्रकार का है, मिश्रण की प्रकृति कैसी है, उसके अनुसार हम ऊपर दी गई आठ विधियों में से कोई भी एक विधि को प्रयोग में ला सकते हैं। जो हमारा मिश्रण है उससे शुद्ध पदार्थ को प्राप्त कर सकते हैं। और अब नई-नई तकनीकों का विकास हो चुका है और उस विकास के साथ कई और विधियाँ भी आ चुकी हैं, कई और विधियों का आविष्कार हो चुका है जिससे हम पृथक्करण कर सकते हैं मिश्रणों का। जैसे शहरों में जो जल घर हैं उनसे पीने योग्य जल की आपूर्ति की जाती है। तो आपके ये यहाँ पर जो आठ विधियाँ हैं पृथक्करण की वो खत्म हो चुकी हैं। अगर आपको किसी भी विधि में डाउट है तो आप पिछली वीडियोस में देख सकते हैं। Thank you.